भारत की लोक गाथाओं में है कि सुकरात की शिष्ष परंपरा के मनीशी अरस्तु ने अपने शिष्ष सिकंदर को भारत से गीता ग्यानी गुरू लाने का निर्देश दिया था। गीता के ही ये केश्वरवात को विश्व की विविद भाषाओं में मूसा, ईसा तथा अनेक सूफी महत्माओं ने फैलाया। भाषांतर होने से ये प्रिथक प्रिथक प्रतीत होते हैं किन्तु से धांत गीता के ही है। अतह गीता मानव मात्र का अतर के धर्म शास्त्र है। गीता का आशे relativity यतार्थ गीता के रूप में प्रस्तुत कर स्वामीश्री अंगणान जी महराजड में मानव मात्र को एक अमूल्य निदिदी है जिसका कैसित रूपांतर शृजी जीतिन भाई के सोजणि से हुआ है। गीता के दसियों हजार अनुवादों के बीच दैदिक प्यमान इस व्याख्या के आलोक में आप सब परमश्य के साधक बने। ओम श्री परमात्मने नमः यथार्थ गीता श्रीमत भगवत गीता अथ शश्ठो ध्याया संसार में धर्म के नाम पर रीति रिवाज, पूजा पद्धतियों, संप्रदायों का बाहुल्य होने पर कुरीतियों का शमन करके एक ईश्वर की स्थापना एवं उसकी प्राप्तिकी प्रक्रिया को प्रशस्त करने के लिए किसी महापुरुष का आविर्भा होता है क्रियाओं को छोड़ कर बैठ जाने और ज्ञानी कहलाने की रोड़ी कृष्ण काल में अत्यंत व्यापक थी इसलिए इस अध्याय के प्रारंब में ही योगेश्वर श्री कृष्ण ने इस प्रशन को चौथी बार स्वयम उठाया कि ज्ञानी योग तथा निश्काम कर्म योग दोनों के अनुसार कर्म करना ही होगा श्री भगवान वाच अनाश्रिता कर्म फलं कार्यं कर्म करोतिया ससन्यासी चयोगी च न निरगने न चाक्रिया श्री कृष्ण महराज बोले अर्जुन कर्म फल के आश्रह से रहित होकर अर्थात कर्म करते समय किसी प्रकार की कामना न रखते हुए जो कारियम कर्म करने योग्य प्रक्रिया विशेश को करता है वही सन्यासी है, वही योगी है केवल अगनी को त्यागने वाला तथा केवल क्रिया को त्यागने वाला न सन्यासी है न योगी क्रियाएं बहुत सी हैं, उनमें से कारियम कर्म, करने योगी क्रिया नियत कर्म, निर्धारित की हुई कोई क्रिया विशेश है वो है यग्य की प्रक्रिया जिसका शुद्ध अर्थ है आराधना जो आराध्य देव में प्रवेश दिला देने वाली विद्विशेश है उसको कारी रूप देना कर्म है जो उसे करता है वही सन्यासी है वही योगी होता है केवल अगनी को त्यागने वाला के हम अगनी नहीं जूते या कर्म त्यागने वाला कि मेरे लिए कर्म है ही नहीं मैं तो आत्म ग्यानी हूँ केवल ऐसा कहे और कर्म आरंभ ही न करे करने योगी क्रिया विशेश न करे तो वो न सन्यासी है न योगी इस पर और देखें इद्धि पांडव नईय सन्यस्त संकल्पो योगी भवति कष्चन अर्जुन जिसे सन्यास ऐसा कहते हैं उसी को तु योग जान क्योंकि संकल्पों का त्याग किये बिना कोई भी पुरुष योगी नहीं होता अर्थात कामनाओं का त्याग दोनों ही मार्गियों के लिए आवश्यक है तब तो सरल है कि कहते कि हम संकल्प नहीं करते और हो गए योगी सन्यासी श्री कृष्चन कहते हैं ऐसा कदा भी नहीं है योग पर आरूड होने की इच्छा वाले मननशील पुरुष के लिए योग की प्राप्ती में कर्म करना ही कारण है और योग का अनुष्ठान करते करते जब वो परिणाम देने की अवस्था में आ जाए उस योगा रूडता में शमह कारणम उच्यते संपूरों संकल्पों का अभाव कारण है इस से पहले संकल्प पिंड नहीं छोडते और योगा रूड़स्त दोच्चती जिस काल में पुरुष्ण तो इंद्रियों के भोगों में आ सक्त होता है और न कर्मों में ही आ सक्त है योग की परिपक्ववा वस्था में पहुंच जाने पर आगे कर्म करके ढूने के से अता नियत कर्म आराधना की आवशक्ता नहीं रह जाती इसलिए वो कर्मों में भी आ सक्त नहीं है उस काल में सर्वसंकल्प सन्यासी सर्वसंकल्पों का अभाव है वही सन्यास है वही योगा रूड़ता है रास्ते में सन्यास नाम की कोई वस्तु नहीं है अर्जुन, मनुष्य को चाहिए कि अपने द्वारा अपना उद्धार करे अपने आत्मा को अधोगति में न पहुँचावे क्योंकि वो जीवात्मा स्वयम ही अपना मित्र है और यही अपना शत्रु भी है कभी यह शत्रु होता है और कभ मित्र इस पर कहते हैं बंधुरात्मात्मनस्तस्य येनात्मैवात्मनाजितः अनात्मनस्तु शत्रुत्वे वरतेतात्मैवशत्रुवत करें जिस जीवात्माद्वारा मन और इंद्रियों सहित शरीर जीता हुआ है उसके लिए उसी का जीवात्मा मित्र है और जिसके द्वारा मन और इंद्रियां सहित शरीर नहीं जीता गया है उसके लिए वो स्वयम शत्रुता में बरतता है इन दोश लोकों में श्री कृष्ण एक ही बात कहते है कि अपने द्वारा अपने आत्मा का उद्धार करें उसे अधोगती में न पहुँचाएं क्यूंकि आत्मा ही मित्र है स्रिष्टी में न दूसरा कोई शत्रु है न मित्र किस प्रकार? जिसके द्वारा मन सहित इंद्रियां जीती हुई है उसके लिए उसी का आत्मा मित्र बनकर मित्रता में बरतता है परम कल्यान करने वाला होता है और जिसके द्वारा मन सहित इंद्रियां नहीं जीती गई है उसके लिए उसी का आत्मा शत्रु बनकर शत्रु में बरतता है नीच योनियों और यादनाओं की और ले जाता है प्राया लोग कहते हैं मैं तो आत्मा हूँ गीता में लिखा है ना इसे शस्त्र काट सकता है ना अगनी जला सकता है ना वायू सुखा सकता है ये नित्य है अम्रित स्वरूप है ना बदलने वाला है शाश्वत है और वो आत्मा मुझ में है वे गीता की इन पंक्तियों पर ध्यान नहीं देते कि आत्मा अधोगती में भी जाता है आत्मा का उद्धार भी होता है जिसके लिए कारियम कर्म करने योगी प्रक्रिया बताई गई है अब अनुकूल आत्मा के लक्षन देखे जितात्मन प्रशांतस्य परमात्मा समाहितह शीतोष्ण सुख दुखेशु तथा माना अपमानयो सर्दी गर्मी, सुख दुख और मान अपमान में जिसके अंतह करन की वृत्तियां भली प्रकार शांत है ऐसे स्वाधीन आत्मा वाले पुरुष में परमात्मा सदै विस्थित है कभी विलग नहीं होता जितात्मा, अर्थात जिसने मन सहित इंद्रियों को जीत लिया है वृत्ति परम शांती में प्रवाहित हो गई है यही आत्मा के उद्धार की अवस्था है आगे कहते हैं जिसका अंतह करण ज्ञान विज्ञान से त्रिप्त है जिसकी इस्थित अचल, स्थिर और विकार रहित है जिसने इंद्रियों को विशेश रूप से जीत लिया है जिसकी द्रिष्ट में मिट्टी, पत्थर और सुवर्ण एक समान है ऐसा योगी युक्त कहा जाता है युक्त का अर्थ है योग से संग्युक्त ये योग की पराकाष्टा है जिसे योगेश्वर पाँचवे अध्याय में श्लोक साथ से बारा तक अभी चित्रित करा है परमतत्व परमात्मा का साक्षातकार और उसके साथ होने वाली जानकारी ज्यान है एक इंच भी इष्ट से दूरी है, जानने की इच्छा बनी है तब तक वो अज्ञानी है वो प्रेरक कैसे सर्वव्यापत है? कैसे प्रेरना देता है? कैसे अनेक आत्माओं का एक साथ पत्प्रदर्शन करता है? कैसे वो भूत, भविश्य और वर्तमान का ग्याता है उस प्रेरक इष्ट की कारे प्रणाली का ग्यान ही विज्ञान है जब से हिर्दय में इष्ट का आविर्भाव होता है उसी दिन से वो निर्देश देने लगता है किन्तु प्रारंब में साधक समझ नहीं पाता पराकाष्ठा काल में ही योगी उनकी आंतरिक कारे प्रणाली को पूर्णता समझ पाता है यही समझ विज्ञान है योगारूर अत्वा युक्त पुरुष का अंदा करन ज्ञान विज्ञान से त्रप्त रहता है इसी प्रकार योग युक्त पुरुष की स्थिति का निरूपण करते हुए योगेश्वर शिरी कृष्ण पुना कहते है प्राप्ति के पश्चात महापुरुष समदर्शी और समवर्ती होता है जैसे पिछले श्लोक में उन्होंने बताया कि जो पूर्ण ग्याता या पंडित है वो विद्या विने संपन ब्रामण में, चांडाल में, गाये कुत्ता हाथी में समान द्रिष्टी वाला होता है उसी का पूरक ये श्लोक है वो हिर्दय से सहायता करने वाले सहिर्दय, मित्र, बैरी, उदासीन, द्वेशी, बंधुगणों, धर्मात्मा तथा पापियों में भी समान द्रिष्टी वाला योग-युक्त पुरुष, अतिश्रेश्ट है वो उनके कारियों पर द्रिष्टी नहीं डालता, बलके उनके भीतर आत्मा के संचार पर ही उसकी द्रिष्टी पढ़ती है इन सब में वो केवल इतना अंतर देखता है कि कोई कुछ नीचे की सीड़ी पर खड़ा है तो कोई निर्मलता के समी किन्तु वो क्षमता सब में है, यहाँ योग-युक्त के लक्षन पुना दोराए गए कोई योग-युक्त कैसे बनता है, वो कैसे यग्य करता है, यग्यस्थली कैसी हो, आसन कैसा हो, उस समय कैसे बैठा जाए, करता के द्वारा पालन किये जाने वाले नियम, अहार विहार, सोने जागने का सैयम, तथा कर्म पर कैसी चेष्टा हो, इत्याद बिंदूओं पर य योगेश्वर शृरी कृष्ट ने अगले पांच श्लोकों में प्रकाश डाला, जिससे आप भी उस यग्य को संपन्न कर सके, अध्याय तीन में, उन्होंने यग्य का नाम लिया, और बताया के यग्य की प्रक्रिया ही वो नियत कर्म है, अध्याय चार में उन्होंने यग् ये का शुद्ध अर्थ है आराधना तथा उस आराध्य देव तक की दूरी तय कराने वाली प्रक्रिया जिस पर पांचवें अध्याय में भी कहा किन्तु उसके लिए आसन भूमि करने की विधि इत्यादिका चित्रन शेश था उसी पर योगेश्वर शुरी कृष्ण यहां प्रकाश डालते हैं योगी युन जीत सततम आत्मानम रहसी स्थितह एका की यत चित्तात्मा निराशीर परिक्रह चित्त को जीतने में लगा हुआ योगी मन इंद्रियों और शरीर को वश में रखकर वासना और संग्रह रहित होकर एकांत स्थान में अकेले ही चित्त को आत्मों पलब्धि कराने वाली योग क्रिया में लगावे उसके लिए स्थान कैसा हो आसन कैसा रहे शुचव देशे प्रतिष्ठाप्य स्थिरमासन मात्मना नात्युच्षितम नाति नीचम चैलाजिनकुषोत्तरम शुद्ध भूमी में कुष म्रिगच्षाल वस्त्र अत्वा इससे उत्तरोत्तर रेश्मी उनी तक्त कुछ भी बिछा कर अपने आसन को नाति उंचा ना नीचा स्थिर स्थापित करें शुद्ध भूमी का तापड़े उसके ज़ाडने बुहारने सफाई करने से जमीन पर कुछ बिछा लेना चाहिए चाहे म्रिगच्षाल हो या चटाई अत्वा कोई भी वस्त्र तख्त जो भी उपलब्ध हो कोई एक वस्तु बिछा लेना चाहिए आसन हिलने डुलने वाला ना हो न जमीन से बहुत उंचा हो और न एकदम नीचा पोज्य महराज जी लगभग पाँच इंच उंचे आसन पर बैठते थे एक बार भाविकों ने लगभग एक फीट उंचा संगमरमर का एक तक्त मंगा दिया महराज जी एक दिन तो बैठे फिर बोले नहीं हो बहुत उंचा हो गया उंचे नहीं बैठे के चाहि साथ होगे अभिमान होई जावा करत है नीचे हूँ न बैठे के चाहि हींता आवत है अपने से घ्रना आवत है बस उसको उठवाया और जंगल में एक बगीचा था वहां रखवा दिया वहां न कभी महराज जाते थे और न अब ही कोई जाता है ये था उन महापुरुष का क्रियात्मक शिक्षण इसी प्रकार साधक के लिए भी बहुत उंचा असन नहीं होना चाहिए नहीं तो भजन पूर्ती बाद में होगी आंकार पहले चड़ बैठेगा इसके पश्चाद तत्रई का ग्रम्मन क्रित्वा यतचित्तेंद्रियक्रियह उपविश्यासने युंजा योगमात्म विशुद्धेर उस आसन पर बैठकर बैठकर यी ध्यान करने का विधान है मन को एकाग्र करके चित्त और इंद्रियों को क्रियाओं को वश में रखते हुए अंतह करण की शुद्धी के लिए योगम भ्यास करें अब बैठने का तरीका बताते हैं समंकाय शिरो ग्रीवं धारयन चलं स्थिरह संप्रेक्षनासिका ग्रम्सों दिशश्चानवलो कयन शरीर, गर्दन और शिर को सीधा, अचल, स्थिर करके जैसे कोई पटरी खड़ी कर दी गई हो इस प्रकार सीधा द्रिल होकर बैठ जाए और अपनी नासिका के अग्रभाग को देख कर नासिका की नोक देखते रहने का निर्देश नहीं है बलके सीधे बैठने पर नाक के सामने जहाँ द्रिष्टी पड़ती है वहाँ द्रिष्टी रहे दाहीने बाए देखते रहने की चंचलता न रहे अन्य दिशाओं को न देखता हुआ, स्थिर होकर बैठे और प्रशान्तात्मा विगत भी ब्रम्हचारि व्रति श्थिता प्राया लोग कहते हैं कि जननेंद्रिय का सैयम ब्रम्हचरिय है किन्तु महा पुरुष्यों की अनभूती है कि मन से विश्यों का स्मरण करके आखों से वैसे द्रिश्य देखकर, त्वचा से स्पर्ष कर, कानों से विश्यो तेजक शब्द सुनकर, जननेंद्रिय सैयं संभव नहीं है ब्रह्मचारी का वास्त्वी कर्थ है ब्रह्म आचरती सब्रह्मचारी ब्रह्म का आचरण है नियत कर्म, यग्य की प्रक्रिया, जिसे करने वाले यांति ब्रह्म सनातनम, सनातन ब्रह्म में प्रवेश पा जाते हैं, इसे करते समय स्पर्शान कृत्वा बहिर बाहियान, बाहर के स्पर्श, मन और सभी इंद्रियों के स्पर्श बाहर ही त्याग कर, चित्त को ब्रह्म चिंतन में, श्वास प्रश्वास में ध्यान में लगाना है मन ब्रह्म में लगा है, तो बायस मरन कौन करे यदि बायस मरन होता है, तो अभी मन लगा कहा है विकार शरीर पर नहीं, मन की तरंगों में रहता है मन ब्रह्मा चरण में लगा है तो जननेंद्रिय संयम ही नहीं सकलेंद्रिय संयम तक स्वाभाविक हो जाता है अता है ब्रह्म के आचरण में स्थित रहकर भय रहित और अच्छी प्रकार शांत अंतह करण वाला मन को संयत रखते हुए मुझमें लगे हुए चित्त से युक्त मेरे परायन होकर स्थित हो ऐसा करने का परिणाम क्या होगा युन्जन्नेवं सदात्मानं योगी नियत मानसह शान्तिम् निर्वान परमां मत्संस्थाम धिकच्चति इस प्रकार अपने आपको निरंतर उसी चिंतन में लगाता हुआ सईयत मनवाला योगी मेरे में स्थित रूपी पराकाश्था वाली शान्ति को प्राप्त होता है इसलिए अपने को निरंतर कर्म में लगाए यहां ये प्रश्न पूर्ण प्राय है अगले दोश्लोकों में वे बताते हैं कि पर्मानंदवाली शान्ति के लिए शारीरिक सैयम, युकताहार, विहार भी आवश्यक है अर्जुन ये योग न तो बहुत खाने वाले का सिद्ध होता है और न बिल्कुल न खाने वाले का सिद्ध होता है न अत्यंत सोने वाले का और न अत्यंत जागने वाले का ही सिद्ध होता है तब किसका सिद्ध होता है युक्ता हार विहारस्य युक्त चेश्टस्य कर्मसू युक्त स्वप्नाव बोधस्य योगो भवति दुखः दुखों का नाश करने वाला ये योग उचित आहार विहार कर्मों में उप्युक्त चेश्टा और संतुलित शयन जागरन करने वाले का ही पूर्ण होता है अधिक भोजन करने से आलस्य निद्रा और प्रमाद घेरेंगे तब साधना नहीं होगी भोजन छोड़ देने से इंद्रिया खिर्ण हो जाएंगे अचल स्थिर बैठने के क्षमता नहीं रहेगी पूजे महराजजी कहते थे कि खुराक से डेड़ दो रोटी कम खाना चाहिए विहार अर्थात साधन के अनुकूल विच्रण कुछ परिश्रम भी करते रहना चाहिए कोई कारे ढूण लेना चाहिए अनिता रग्त संचार शिथिल पड़ जाएगा रोग घेर लेंगे सोना और जागना आयू आहार और अभ्यास से घटता बढ़ता है महराजजी कहा करते थे योगी को चार घंटे सोना चाहिए और अनवरत चिंतन में लगे रहना चाहिए हट करके न सोने वाले शीग्र पागल हो जाते हैं कर्मों में उप्युक्त चेश्टा भी हो अर्थात नियत कर्म आराधना के अनुरूप निरंतर प्रयत्न शील हो बाहे विश्यों का इसमरन न कर सदैग उसी में लगे रहने वाले का ही योग सिद्ध होता है इस प्रकार योग के अभ्यास से विशेश रूप से वश्मे किया हुआ चित्ध जिस काल में परमात्मा में भली प्रकार स्थित हो जाता है विलीन सा हो जाता है उस काल में संपूर्ण कामनाओं से रहित हुआ पुरुष योग युप्त कहा जाता है अब विशेश जीते हुए चित्ध के लक्षण क्या है जिस प्रकार वायु रहित स्थान में रखा गया दीपक चलाए मान नहीं होता लौस सीधे उपर जाती है उसमें कमपन नहीं होता यही उपमा परमात्मा के ध्यान में लगे हुए योगी के जीते हुए चित्त की दी गई है दीपक तो उदारन मात्र है आजकल दीपक का प्रचलन शिथिल पढ़ रहा है अगर बद्ती ही जलाने पर धुआ सीधे उपर जाता है यति वायू में वेग ना हो यह योगी के जीते हुए चित्त का एक उदारन मात्र है अभी चित्त भले ही जीता गया है निरोध हो गया है किन्तु अभी चित्त है जब निरुद्ध चित्त का भी विलय हो जाता है तब कौन सी विभूती मिलती है देखें यत्रो परमते चित्तम निरुद्धम योग से वया यत्रचैवात्मनात्मानम पश्यनात्मनितुश्यति जिस अवस्था में योग के अभ्यास से बिना अभ्यास के कभी निरोध नहीं होगा अतय योग अभ्यास से निरुद्ध हुआ चित्त भी उपराम हो जाता है विलय हो जाता है मिट जाता है उस अवस्था में आत्मना अपनी आत्मा के द्वारा आत्मानम परमात्मा को देखता हुआ आत्मनी एव अपने आत्मा में ही संतुष्ट अपनी ही आत्मा से होता है क्यूंकि प्राप्तिकाल में तो परमात्मा का साक्षात्कार होता है किन्तु दूसरे ही क्षण वो अपने ही आत्मा को उन शाश्वत ईश्वरी विभूतियों से ओध प्रोथ पाता है। ब्रह्म, अजर, अमर, शाश्वत, अव्यक्त और अम्रित स्वरूप है। तो इधर आत्मा भी अजर, अमर, शाश्वत, अव्यक्त और अम्रित स्वरूप है, है तो, किन्तु अचिंत्य भी है, जब तक चित्र और चित्र की लहर है, तब तक वो आपके उपभोग के लिए नहीं है, चित्र का निरोध और निरुद्र चित्र के विले काल में परमात्मा का साक्षातकार होता है, और दर्शन के ठीक दूसरे क्षण उन्हीं ईश्वरिये गुण धर्मों से युक्त ही अपने आत्मा को पाता है, इसलिए वो अपने ही आत्मा में संतुष्ट होता है, यही उसका स अंतिकं यत्तत बुद्धि ग्रायमती इंद्रियम वेत्ति यत्रन चैवायम स्थितश्चलती तत्वता हूँ तथा इंद्रियों से अतीत केवल शुद्ध हुई सूक्ष्म बुद्धी द्वारा ग्रहन करने योग्य जो अनंत आनंद है उसको जिस अवस्था में अनुभव करता है और जिस अवस्था में इस्थित हुआ योगी भगवत स्वरूप को तत्व से जानकर चलायमान नहीं होता सदैव उसी में प्रतिष्ठित रहता है तथा परमेश्वर की प्राप्ति रूप जिस लाभ को पराकाश्था की शान्ति को प्राप्त कर उससे अधिक दूसरा कुछ भी लाब नहीं मानता और भगवत प्राप्ति रूप जिस अवस्था में इस्थित हुआ योगी बड़े भारी दुख से भी चलायमान नहीं होता दुख का उसे भान भी नहीं होता क्योंकि भान करने वाला चित तो मिट गया इस प्रकार जो संसार के संयोग और वियोग से रहित है उसी का नाम योग है जो आत्यंतिक सुख है उसके मिलन का नाम योग है जिसे परमतत्व परमात्मा कहते है उसके मिलन का नाम योग है वो योग न उकताय हुए चित से निश्चे पूर्वक करना करता विये धैर ये पूर्वक लगा रहने वाला ही योग में सफल होता है संकल्प प्रभवान कामान स्थ्यक्त्वा सर्वान शेशत मनसई वेंद्रिय ग्रामं विनियम्य समंतत इसलिए मनश्य को चाहिए कि संकल्प से उत्पन होने वाली संपूर्ण कामनाओं को वासना और आसक्ति सहित सर्वता त्याब कर मन के द्वारा इंद्रियों के समुदाय को सब और से अच्छी प्रकार वश में करके शनई शनई रुपर मेद बुद्ध्या धृति ग्रिहीत याद क्रम क्रम से अभ्यास करता हुआ उपरामता को प्राप्त हो जाए चित का निरोध और क्रमशह विले हो जाए तदनंतर वो धैर्य युक्त बुद्धि द्वारा मन को परमाक्मा में स्थित करके अन्य कुछ भी चिंतन न करे निरंतर लग कर पाने का विधान है किन्तु आरंभ में मन लगता नहीं इस पर योगेश्वर कहते हैं यतो यतो निश्चरती मनश चंचलमस्थिरम ततस्ततो नियम्याईतद आत्मन्येव वशम्नएत ये इस्थिरन रहने वाला चंचलमन जिस जिस कारण से सांसारिक पदार्थों में विचरता है उस उस से रोक कर बारंबार अंतरात्मा में ही निरोध करे प्रायह लोग कहते हैं कि मन जहां भी जाता है जाने दो प्रकृती में ही तो जाएगा और प्रकृती भी उस ब्रह्म के ही अंतरगत है प्रकृती में विचरन करना ब्रह्म के बाहर नहीं है किन्तु श्री कृष्ण के अनुसारी गलत है गीता में इन मानिताओं का किंचित भी स्थान नहीं है श्री कृष्ण का कतन है कि मन जहां जहां जाए जिन माध्यम से जाए उन्ही माध्यम से रोग कर परमात्मा में ही लगावे मन का निरोध संभव है इस निरोध का परिणाम क्या होगा? जिसका मनपूर रुपेण शान्त है जो पाप से रहित है जिसका रजोगुण शान्त हो गया है ऐसे ब्रह्म से एकी भूत योगी को सर्वोत्तम आनंद प्राप्त होता है जिससे उत्तम कुछ भी नहीं है इसी पर पुनहबल देते हैं युन्जन्नेवं सदात्मानम योगी विगतकलमशः पाप रहित योगी इस प्रकार आत्मा को निरंतर उस परमात्मा में लगाता हुआ सुख पूर्वक पर ब्रह्म परमात्मा की प्राप्ति के अनंत आनंद की अनुभूति करता है वो ब्रह्म संस्पर्ष अर्थात ब्रह्म के स्पर्ष और प्रवेश के साथ अनंत आनंद का अनुभव करता है अता भजन अनिवार्य हैं इसी पर आगे कहते हैं सर्वभूतस्थमात्मानम सर्वभूतानिचात्मनी इक्षते योगयुक्तात्मा सर्वत्रसमदर्शनम योग के परिणाम से युक्त आत्मा वाला सब में संभाव से देखने वाला योगी आत्मा को संपूर्ण प्राणियों में व्याप्त देखता है और संपूर्ण भूतों को आत्मा में ही प्रवाहित देखता है इस प्रकार देखने से लाब क्या है यो माम पश्यति सर्वत्र सर्वन्चमई पश्यति तस्याहम नप्रणश्यामी सचमे नप्रणश्यति जो पुरुष संपूर्ण भूतों में मुझ परमात्मा को देखता है व्याप्त देखता है और संपूर्ण भूतों को मुझ परमात्मा के ही अंतरगत देखता है उसके लिए मैं अद्रिश्य नहीं होता हूं और वो मेरे लिए अद्रिश्य नहीं होता ये प्रेरक का आमे साम सख्य भाव है सामी प्यम्मुक्ति है सर्वभूतस्थितं योमा भजत्य कत्वमास्थितः सर्वथा वर्तमानुपी सयोगी महिवर्तते जो पुरुष अनेकता से परे उपर युप्त एकत्व भाव से मुझ परमात्मा को भजता है वो योगी सब प्रकार के कारियों में बरतता हुआ मेरे में ही बरतता है क्योंकि मुझे छोड़ कर उसके लिए कोई बचा भी तो नहीं उसका तो सब मिट गया इसलिए वो अब कल्ब से करता है आत्मव पम्येन सर्वत्र समंपश्यति योर्जुन सुखंवाय दिवा दुखंव सयोगी परमो मताः हे अर्जुन जो योगी अपने ही समान संपूर्ण भूतों में सम देखता है अपने जैसा देखता है सुख और दुख भी सब में समान देखता है वो योगी जिसका भेदभाव समान्थ हो गया है परमश्रेष्ट माना लेया है प्रश्न पूरा हुआ इस पर अर्जुन ने प्रश्न किया अर्जुन उवाच्छ योयम योगस्त्वया प्रोक्तह सामेन मधुसूदन एतस्याहम नपश्यामी चंचलत्वात्स्थितिम्स्थिरां हे मधुसूदन ये योग जो आप पहले बता आये है जिससे समत्व भाव द्रिष्टी मिलती है मन के चंचल होने से बहुत समय तक इसमें ठैरने वाली स्थिति में मैं अपने को नहीं देखता हे श्री क्रिष्ण ये मन बड़ा चंचल है प्रमथन सभाव वाला है अर्थात दूसरे को मत डालने वाला हठी तथा बलवान है इसलिए इसे वश्मे करना मैं वायू की भाति अति दुशकर मानता हूँ तूफानी हवा और इसको रोकना बराबर है इस पर योगेश्वर श्री क्रिष्ण कहते हैं श्री भगवान वाचा महानकारिय करने के लिए प्रयत्न शील अर्थात महाबाहु अर्जुन नहसंदेह मन चंचल है बड़ी कठिनाई से वश्मे होने वाला है परंतु कौन तेय यह अभ्यास और वैराग्य के द्वारा वश्मे होता है जहां चित्त को लगाना है वहां स्थिर करने के लिए बार बार प्रयत्न का नाम अभ्यास है तथा देखी सुनी विशय वस्तुओं में संसार या स्वरगादी के भोगों में राग अर्थात लगाव का त्याग वईराग्य है श्री क्रिश्न कहते हैं कि मन वश्मे करना कठिन है किन्तु अभ्यास और वईराग्य द्वारा ये वश्मे हो जाता है असैयतात्मना योगों दुश्प्राप इतिमेमति वश्यात्मना तु यतताः शक्यो वाप्तु मुपायत है अर्जुन मन को वश्मे न करने वाले पुरुष के लिए योग प्राप्त होना कठिन है किन्तु स्ववश मन वाले प्रयक्न शील पुरुष के लिए योग सहज है ऐसा मेरा अपना मत है जितना कठिन तु मान बैठा है उतना कठिन नहीं है अता इसे कठिन मान कर छोड़ मत दो प्रयत्म पूरुवक लग कर योग को प्राप्त कर क्योंकि मन वश्मे करने पर ही योग संभव है इस पर अर्जुन ने प्रश्न किया अर्जुन उवाचा अयति श्रद्धयो पेतो योगाच्यलित मानसह अप्राप्ययोगसंसिद्धिम् कामगतिम् कृष्न गच्यति योग करते करते यदि किसी का मन चलाएमान हो जाए यद्यपी अभी योग में उसको श्रद्धा है ही तो ऐसा पुरुष भगवत सिद्धि को प्राप्त न होकर किस गधि को पाता है कचिन्नो भय विब्रश्टह चिन्ना भ्रमिवनश्यति अप्रतिष्ठो महाबाहो विमूढो ब्रम्हनपति महाबाहु श्री कृष्ण भगवत प्राप्ति के मार्क से विजलित हुआ वो मोहित पुरुष छिन्न भिन्न बादल की भादी दोनों और से नश्ट ब्रश्ट तो नहीं होता छोटी सी बदली आकाश में च्छाए तो वो ना बरस पाती है ना लोट कर मेगों से ही मिल पाती है बल्कि हवा के जोकों से देखते देखते नश्ट प्राय हो जाती है उसी प्रकार शिथिल प्रयतन वाला कुछ काल तक साधन करके स्थगित करने वाला नश्ट तो नहीं हो जाता वो न आप में प्रवेश कर सका और न भोग ही भोग पाया उसकी कौन सी गती होती है एतन्मे संशयम क्रिष्ण छेत्तुमर हस्य शेशतह त्वदन्य संशयस्यास्य छेत्ता नयुप पद्यते हे श्री कृष्ण मेरे इस संशय को संपूर्णता से मिटाने के लिए आप ही सक्षम है आपके अतरिक तो दूसरा कोई इस संशय को मिटाने वाला मिलना संभव नहीं है इस पर योगेश्वर श्री कृष्ण ने कहा श्री भगवान वाचा पार्थ नई वेहना मुत्र विनाशस्तस्य विद्यते नहीं कल्यान कृत कश्चिद दुर्गतिं तात गच्छती पार्थिव शरीर को ही रथ बनाकर लक्ष की ओर अग्रसर अरजुन उस पुरुष का ना तो इस लोक में और ना परलोक में ही नाश होता है क्योंकि हेतात उस परम कल्यान कारी नियत कर्म को करने वाला दुर्गति को प्राप्त नहीं होता उसका होता क्या है प्राप्य पुन्य क्रितां लोकां उशित्वा शाश्वती समां मन चलाए मान होने से योग भरष्ट हुआ वो परुष पुन्यवानों के लोकों में वासनाओं को भोग कर जिन वासनाओं को लेकर वो योग भरष्ट हुआ था भगवान उसे थोड़े में सब दिखा सुना देते हैं उन्हें भोग कर वो शुची नाम श्रीमताम शुद्ध आचरण वाले श्रीमान पुर्षों के घर में जन्म लेता है जो शुद्ध आचरण वाले हैं वही श्रीमान है अथवा योगि नामेव कुले भवती धीमताम एतधि दुर्लभतरम लोके जन्म यदी द्रिशम अथवा वहाँ जन्म न मिलने पर भी स्थिर बुध्धी योगियों के कुल में वो प्रवेश पा जाता है श्रीमानों के घर में पवित्र संसकार बचपन से ही मिलने लगते हैं किन्तु वहाँ जन्म ना हो पाने पर वो योगियों के कुल में, घर में नहीं, शिश्य परमपरा में प्रवेश पा जाता है। कबीर, तुलसी, रैदास, वालमीग, इत्यादिकों शुद्ध आचरण और श्रीमानों का घर नहीं, योगियों के कुल में प्रवेश मिला। जन्म का अर्थ, उनके शरीर से पुत्र रूप में उत्पन होना नहीं है। ग्रिह त्याग से पूर्व पैदा होने वाले लड़के, मोह वश, महापुरुष को भी भले ही पिता मानते रहें। किन्तु महापुरुष के लिए घर वालों के नाम पर कोई नहीं होता। जो शिष्ष उनकी मर्यादाओं का अनुष्ठान करते हैं, उनका महत्व लड़कों से कई गुना अधिक मानते हैं, वही उनके सच्चे पुत्र हैं। जो योग के संसकारों से युक्त नहीं हैं, उन्हें महापुरुष नहीं अपनाते। पुज्य महराज जी यदि साधु बनाते, तो हजारों विरक्त उनके शिष्ष होते। किन्तु उन्होंने किसी को किराया भाड़ा दे कर, किसी के घर सूचना भेज कर, पत्र भेज कर, समझा बुजा कर, सबको उनके घर लोटा दिया। बहुत लोग हट करने लगे, तो उन्हें अप्शकुन हो, भीतर से मना हो, कि इसमें साधु बनने के एक भी लक्षन नहीं है, इसे रखने में भलाई नहीं है, ये पार नहीं होगा, निराश होकर दो एक ने पहार से गिरकर अपनी जान भी देती। किन्टु महराज जी ने उन्हें अपने यहां नहीं रखा, बाद में पता चलने पर बोले, जानत रहूं के बड़ा विकल है, लेकिन ये सोचते के सचहूं के मरी जाए, तो रखी लेते, एक ठोपतिते रहत अउर का हो, ममत्व उनमें भी विकट था, फिर भी नहीं रखा, छे साथ को जिनके लिए आदेश हुआ था, कि आज एक योग ब्रष्ट आ रहा है, जन्व जन्व से भटका हुआ चला आ रहा है, इस नाम और इस रूप का कोई आने वाला है, उसे रखो, ब्रह्म विद्या का उपदेश करो, उसे आगे बढ़ाओ, केवल उन्हीं को रखा आज भी उनमें से एक महापुरुष धार कुंडी में बैठे हैं, एक अनसुया में हैं, दो तीन अन्यत्र भी हैं, उन्हें सद्गुरु के कुल में प्रवेश मिला, ऐसे महापुरुषों को पाजाना अतिदुरलब है वहाँ वो पुरुष पहले शरीर में साधन किये हुए, बुद्धी के संयोग को, अर्थात पूर्व जन के साधन संसकारों को अनायासी प्राप्थ हो जाता है और हे कुरुननदन उसके प्रभाव से वो फिर संसिद्धव भगवत प्राप्ति रूपी परमसिद्धि के निमित प्रयक्न करने लगता है पूर्वा भ्यासे नते नईव, रियते यवशोपि सह, जिग्या सुरपियोगस्य, शब्द ब्रह्माति वर्त ते श्रीमानों के घर विशियों के वश में रहने पर भी, वो पूर्व जन्म के अभ्यास से भगवत पत की और आकर्शित हो जाता है और योग में शिथिल प्रयतन वाला वो जिग्यासु भी वाणी के विशय को पार करके निर्वान पत को पा जाता है उसकी प्राप्तिका यही तरीका है कोई एक जन्में पाता भी नहीं प्रयतनाध्यतमानस्तू योगी संशुध किल्विशह अनेक जन्म संसिध्ध ततो याति परामगतिम अनेक जन्मों से प्रयत्न करने वाला योगी परम सिध्ध को प्राप्त हो जाता है प्रयत्न पूर्वक अभ्यास करने वाला योगी सभी पापों से अच्छी प्रकार शुद्ध होकर परामगति को प्राप्त हो जाता है प्राप्तिका यही क्रम है पहले शिथिल प्रेतन से ये योग आरंभ होता है, मन चलायमान होने पर जन्म लेता है, सद्गुरु के कुल में प्रवेश पाता है और प्रत्येक जन्म में अभ्यास करते हुए वहीं पहुँच जाता है, जिसका नाम परमगति, परमधाम है योगेश्वर श्री कृष्ण ने कहा था, कि इस योग में बीज का नाश नहीं होता, आप दो कदम चल भर दें, उस साधन का कभी नाश नहीं होता हर परिस्थिती में रहते हुए पुरुष ऐसा कर सकता है, कारण कि थोड़ा साधन तो परिस्थितियों में घिरने वाला व्यक्ति ही कर पाता है, क्योंकि उसके पास समय नहीं है आप काले हों, गोरे हों, अथवा कहीं के हों, गीता सब के लिए है आप के लिए भी है, बशरते आप मनुष्य हो उतकट प्रयत्म वाला चाहे जो हो, किन्तु शिथिल प्रयत्म वाला ग्रिहस्त ही होता है गीता ग्रिहस्त विरक्त शिक्षित अशिक्षित सर्वसाधारन मनुष्य मात्र के लिए किसी साधु नामक विचित्र प्राणी के लिए ही नहीं अंत में योगेश्वर श्री कृष्ण निर्णय देते हैं तपस्रिभ्योधिको योगी ज्यानिभ्योपिमतो धिकह कर्मिभ्यष्चाधिको योगी तसमाद योगी भवार्जुन तपस्रियों से योगी श्रेष्ट है ज्यानियों से भी श्रेष्ट माना गया है कर्मियों से भी योगी श्रेष्ट है इसलिए अर्जुन तु योगी बन तपस्वी अभी योग को ढालने में प्रयत्नशील है कर्मी केवल कर्म जानकर करता भर है ये गिर भी सकते हैं क्योंकि न इन दोनों में समरपड है और न अपना हानी लाब देखने की क्षमता किन्तु ग्यानी योग की परिस्थितियों को जानता है अपनी शक्ती समझता है उसकी जिम्मेदारी उसी पर है और निश्काम कर्म योगी तो इश्ट के ऊपर अपने को फेक चुका है वो इश्ट समालेगा परम कल्यार के पत पर ये दोनों ठीक चलते हैं किन्तु जिसका भार वो इश्ट समालता है वो इन सब में श्रेष्ट है क्योंकि प्रभु ने उसे ग्रहन कर लिया है उसका हानी लाब वो प्रभु देखता है इसलिए योगी श्रेष्ट है इसलिए अर्जुन तु योगी बन समरपण के साथ योग का आचरण कर योगी श्रेष्ट है किन्तु उनसे भी वो योगी सर्वश्रेष्ट है जो अंतरात्मा से लगता है इसी पर कहते हैं संपूर्ण मिश्काम कर्म योगियों में भी जो शद्धा विभोर होकर अंतरात्मा से अंतर्चिंतन से मुझे निरंतर भशता है वो योगी मुझे परमश्रेष्ट मान्य है भजन दिखावे या प्रदर्शन की वस्तो नहीं है इससे समाज भले ही अनुकूल हो किन्तु प्र अंतर्चिंतन के ऊपर है निशकर्ष इस अध्याय के आरंभ में योगेश्वर श्रीकृष्ण ने कहा कि फल के आश्रे से रहित होकर जो कारियम कर्म अर्थात करने योग्य प्रक्रिया विशेश का अचरण करता है वही सन्यासी है और उसी कर्म को करने वाला ही योगी है के इवल क्रियाओं अथ्वा अग्नी को त्यागने वाला योगी अथ्वा सन्यासी नहीं होता संकल्पों का त्याग किये बिना कोई भी पुरुष सन्यासी अथ्वा योगी नहीं होता हम संकल्प नहीं करते ऐसा कह देने मात्र से संकल्प पिंड नहीं छोड़ते योग में आ सवसंकल्पों का अभाव होता है इसके पुर्व नहीं सवसंकल्पों का अभाव ही सन्यास है। योगेश्वर ने पुना बताया कि आत्मा अधोगती में जाता है और उसका उद्धार भी होता है। जिस पुरुष द्वारा मन सहित इंद्रियां जीत ली गई हैं। उसका आत्मा उसके लिए मित्र बनकर मित्रता में बरतता है। तथा परम कल्याण करने वाला होता है। जिसके द्वारा ये नहीं जीती गई। उसके लिए उसी का आत्मा शत्रु बनकर शत्रता में बरतता है यातनाओं का कारण बनता है अतह मनुष को चाहिए कि अपने आत्मा को अधोगती में न पहुँचा ले अपने द्वारा अपनी आत्मा का उद्धार करे उन्होंने प्राप्ति वाले योगी की रहनी बताई यग्य स्थली, बैठने का आसन तथा बैठने के तरीके पर उन्होंने कहा के स्थान, एकांत और स्वच्छ हो वस्त्र, म्रिग चर्म, अथ्वा कुश की चटाई में से कोई एक आसन हो कर्म के अनुरूप चेश्टा, युक्ताहार, विहार सोने जागने के सैयम पर उन्होंने बल दिया योगी के निरुद्ध चित्त की उपमा, उन्होंने वायू रहित स्थान ने दीपक की अकंपित लौ से दी और इस प्रकार, उस निरुद्ध चित्त का भी जब विलय हो जाता है उस समय वह योग की पराकाष्ठा, अनंत आनंद को प्राप्त होता है संसार के संयोग वियोग से रहित अनंत सुख का नाम योग है योग का अर्थ है उससे मिलन जो योगी इसमें प्रवेश पा जाता है वह संपूर्ण भूतों में समद्रश्टी वाला हो जाता है जैसे अपनी आत्मा वैसे ही सबकी आत्मा को देखता है वह परंपरा काष्ठा की शान्ती को प्राप्त होता है अत्य योग आवश्यक है मन जहां जहां जाए वहां वहां से घसीट कर बारंबार इसका निरोध करना चाहिए श्री कृष्ट ने स्वीकार किया कि मन बड़ी कठिनाई से वश में होने वाला है लिकिन होता है यह अभ्यास और वैराग्यत वारा वश में हो जाता है शिथिल प्रेत्वनवाला व्यक्त भी अनेक जन्म के अभ्यास से वहीं पहुँच जाता है जिसका नाम परंगती अत्वा परंधाम है तपस्वियों ग्यानमार्गियों तथा केवल कर्मियों से योगी श्रेष्ट है इसलिए अरजुन तू योगी बन समरपण के साथ अंतर मन से योग का आचरण कर प्रस्तुत अध्याय में योगेश्वर श्री कृष्ट ने प्रमुख रूप से योग की प्राप्ति के लिए अभ्यास पर बल दिया है अतह ओम तद्सिदिति श्रीमद भगवद गीता सूप निशत्सु ब्रह्म विद्यायाम योग शास्त्रे श्री कृष्णा अर्जुन समवादे ब्यास योगो नाम शष्ठो ध्याय हम इस प्रकार स्वामी अलगणानंद कृत श्रीमद भगवद गीता के भाष्य यथार्त गीता का छठा ध्याय पूर्ण होता है हर्यों तच्सत्